हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है इस मेरे यूट्यूब चैनल में। हम बात करेंगे क्लास इस सेशन में अबाउट Vernier calliper. अगर आपको याद हो लास्ट वीडियो जो थी class about unit of time थी, जिसके बेसिस पे हम फर्स्ट एक्सरसाइज कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे डिस्कस करेंगे और एग्जाम में सबसे ज़्यादा सवाल इसी टॉपिक से पूछे जाते हैं क्लास, और यही टॉपिक आपको इलेवेंथ में भी देखने को मिलेंगे class. So let's start the topic that's vernier calliper. Open करिए कॉपी और start making notes class, right. Okay, तो क्लास अगर मैं सबसे पहले आपसे सिंपल पूछूं कि अगर मुझे इसकी लेंथ नापनी, इस मार्कर की लेंथ, तो मेरे पास कौन सा इंस्ट्रूमेंट है? आप सभी जानते हैं सिंपल, हमारे ज्योमेट्री बॉक्स में एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, स्केल, नॉर्मल स्केल क्लास। तो याद रखिएगा, अभी हम सब जानते हैं to measure, to measure the length of regular object, right, हम क्या यूज़ करते हैं, we use, we use normal scale class. हम क्या यूज़ करते हैं, नॉर्मल स्केल। यहाँ पे रेगुलर मतलब होता है जिसकी शेप और साइज फिक्स्ड होती है class. Okay, to measure the length of regular object we use normal scale. और जनरली जो हमारा स्केल होता है वो किसमें मार्क्ड होता है class, which is marked in, which is marked in centimetre. यही होता है क्लास। हमारा जो नॉर्मल स्केल होता है वो सेंटीमीटर में मार्क्ड होते हैं क्लास। देखिए, ओके, आप सभी जानते हैं क्लास, जो नॉर्मल स्केल होता है उसमें जीरो से वन सेंटीमीटर के बीच में कितने डिवीजन होते हैं क्लास, टेन डिवीजन होते हैं। कितने होते हैं क्लास, टेन। अगर मुझे इस स्केल की मदद से सबसे छोटा मेजरमेंट लेना हो विद एक्यूरेसी क्लास, तो आप सभी जानते हैं सबसे छोटा मेजरमेंट विद एक्यूरेसी क्या होगा, ये होगा पार्ट। ओके क्लास, तो इस स्केल का अगर मुझे स्मॉलेस्ट मेजरमेंट निकालना हो, स्मॉलेस्ट मेजरमेंट, तो क्या होगा क्लास, वन अपॉन टेन। आप सभी जानते हैं, क्योंकि हम जानते हैं एक सेंटीमीटर के कितने पार्ट्स होते हैं क्लास, कितने डिवीजन, टेन। तो सबसे छोटा डिवीजन वही स्मॉलेस्ट मेजरमेंट होगा क्लास, जिसकी वैल्यू हम निकाल सकते हैं वन बाई टेन, मतलब क्या हुआ, जीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर। तो याद रखिएगा क्लास, किसी भी इंस्ट्रूमेंट का जो सबसे छोटा मेजरमेंट हम निकाल सकते हैं विद एक्यूरेसी, वही उसका क्या कहलाया जाता है, लीस्ट काउंट कहलाया जाता है। क्या कहते हैं क्लास उसी को हम, लीस्ट काउंट। ये वर्ड्स काफ़ी यूज होगा तो इसको अच्छे से समझ लीजिएगा क्लास। लीस्ट काउंट मतलब क्या होता है, उस इंस्ट्रूमेंट से आप सबसे छोटा मेजरमेंट क्या ले सकते हो विद एक्यूरेसी। तो यहाँ पे ये नॉर्मल स्केल है जो कि सेंटीमीटर में मार्क्ड है, इसका लीस्ट काउंट क्या निकला क्लास, 0.1 सेंटीमीटर। इसका मतलब इस स्केल से हम छोटे से छोटा 0.1 मेजरमेंट नाप सकते हैं विद एक्यूरेसी। क्लियर है, इससे छोटा आप एक्यूरेट नहीं नाप सकते। ओके राइट, अब दिक्कत क्या है क्लास, इसके साथ प्रॉब्लम क्या है वो डिस्कस करते हैं। Problem with normal scale, right.
With normal scale. देखिए सपोज आपके पास कोई इंस्ट्रूमेंट है, सपोज ये बॉक्स है जिसकी लेंथ हमने मानी 1.24 सेंटीमीटर है। हमारे पास कोई बॉक्स है जिसकी लेंथ 1.24 सेंटीमीटर, आप मीट, आप इसको नॉर्मल स्केल पे रखेंगे, क्लियर। तो आप देख सकते हो ये 1 तक जाएगा, ये 1 2 ये 3, ये 1.1, ये 1.2। आपका जो इंस्ट्रूमेंट है वो यहाँ कहीं इस 1.2 और 1.3 के बीच में आएगा कहीं, क्लियर, बीच में कहीं आसपास है। तो आप देख सकते हो कि इस ऑब्जेक्ट जिसकी लेंथ 1.24 है, ये नॉर्मल स्केल से हम एग्जैक्ट नहीं बता सकते कि कहाँ लाई करेगा। Are you getting my point कि ये क्यों हो पा रहा है? क्योंकि इसकी जो सेकंड डेसिमल प्लेस है, आप देख सकते हो 1.1 होता तो ठीक यहाँ पे आता, 1.2 होता तो यहाँ पे आता, 1.3 होता तो यहाँ पे, बट जैसे ही 1.24 हमें नहीं पता है कहाँ पे एग्जैक्ट लाई करेगा। इतना पता है कि 1.2 और 1.3 के बीच में लाई करेगा, बट हम ये नहीं बता सकते कि एग्जैक्ट कहाँ पे लाई करेगा। और यहीं पे ये स्केल फेल हो जाता है टू गिव द एक्यूरेसी. और यहाँ पे बात होगी फिर नेक्स्ट कि इस प्रॉब्लम को दूर कौन करेगा, वर्नियर कैलिपर करेगा। तो एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या आई क्लास, अगर हमें पूछा जाता तो हम उसको लिखेंगे कैसे। हम जानते हैं कि जो नॉर्मल स्केल है, जो है ये normal scale fail, fail to give the length, to give the length, fail to give the length up to second decimal place class. इस स्केल के साथ दिक्कत क्या आई कि अगर कोई भी इंस्ट्रूमेंट है जिसकी सेकंड डेसिमल तक जा रही है वैल्यू, उसको ये एक्यूरेट नहीं नाप सकता। अगर फर्स्ट डेसिमल तक होती तो ये एग्जैक्ट बता देता, जैसे 2.1, 2.2, 1.1 देख सकते हो, या 0.9, 0.8 तो एग्जैक्ट बताएगा। बट जैसे आपके पास कोई लेंथ आ जाएगी जिसमें सेकेंड डेसिमल आएगा 4, ये फेल हो जाएगा, या 2.5 या 2.6, क्लियर। तो सेकेंड डेसिमल की जो वैल्यू है एग्जैक्ट ये स्केल नहीं मेजर कर सकता, इसीलिए हमारे पास फिर नया इंस्ट्रूमेंट आता है जिसको हम बोलते हैं वर्नियर कैलिपर क्लास। सो अब हम डिटेलिंग में बात करेंगे वर्नियर कैलिपर होता क्या है, वो कैसे कैसे सेकेंड डेसिमल प्लेस तक वैल्यू निकालता है क्लास। तब तक आप नोट बना सकते हैं। <clears throat> ओके, तो class there was a scientist जिसने बताया था ये, उनका नाम था Pierre Vernier class, right, Pierre Vernier. पहले मैं आपको इंस्ट्रूमेंट दिखाता हूँ ये होता कैसे, आप देख सकते हो क्लास। ये मेरे पास है, आप देख सकते हो, ये है आपका वर्नियर कैलिपर जो कि आप अपनी फिजिक्स लैब में देखने को आपको मिल सकता है। ओके, तो देख सकते हो एक है ये पूरा जो फिक्स्ड पार्ट होता है। जनरली इसमें दो स्केल पाए जाते हैं क्लास। वर्नियर स्केल जो पूरा है कैलिपर, इसमें दो स्केल होते हैं क्लास। एक होता है मेन स्केल, एक होता है वर्नियर स्केल।
राइट। हम इसके बॉडी पार्ट्स की भी बात करेंगे, क्लियर। तो चलिए पहले बॉडी पार्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं। ये जो फिक्स्ड पार्ट आप देख सकते हो दैट्स कॉल्ड मेन स्केल, और ये जो फ्लिप हो रहा है देख सकते हो, ये जो आगे पीछे जा रहा है ये वाला पार्ट्स, राइट, आप देख सकते हो क्लास, राइट, ये होता है जो मूवेबल पार्ट है दैट्स वर्नियर स्केल। क्लियर है? मैंने आपको बताया इस वर्नियर कैलिपर में दो स्केल पाए जाते हैं, जो फिक्स्ड वाला है, जो पीछे पूरा लॉन्ग स्ट्रिप है, जो ये पूरी लंबी पूरी, ये है मेन स्केल, और जो मूव हो रहा है, जो आगे पीछे मूव हो रहा है that's called vernier scale. Clear? इसका एक और पार्ट है, आप देख सकते हो पतली सी जो स्ट्रिप बाहर की तरफ आ रही है, क्लियर, ये मेजर करते हैं, किस लिए यूज़ करते हैं class? To measure the depth of beaker. Clear है? ओके, अब बात करते हैं, ये आप दो जॉज देख सकते हो, ये इनको बोलते हैं हम आउटसाइड जॉज। जैसे मुझे किसी की लेंथ नापनी है तो मैं यहाँ रख सकता हूँ, या मुझे इसका डायमीटर नापनी है, अगर मुझे इसका डायमीटर नापनी है तो मैं इसको यहाँ पर फंसा सकता हूँ बेटा। क्लियर है? तो आप देख सकते हो जो आउटसाइड, आउटसाइड जॉज हैं, इसका यूजेस क्या होगा क्लास? टू फाइंड और to measure the length of a object, और, और आप देख सकते हो to find the diameter of yes cylindrical body. Second आप ये देख सकते हो दो जॉज आप ऊपर भी देख सकते हो, राइट, इसको बोलते हैं, यस क्या बोलते हैं, इनसाइड जॉज, जिसका काम होता है इंटरनल डायमीटर निकालना। कई बार आपके पास ऐसी बॉडीज आएंगी जिसमें थिकनेस होंगी सिलेंड्रिकल बॉडी, तो उसका एक्सटर्नल डायमीटर तो नीचे से आएगा, इंटरनल डायमीटर ऊपर से आएगा क्लास। क्लियर है? तो ये थे आपके वर्नियर कैलिपर के पार्ट्स और उसके फंक्शन। एक बार दोबारा रिपीट करेंगे क्लास, आप देख सकते हो वर्नियर स्केल में दो जॉज होते हैं नीचे वाले, इसको बोलते हैं हम आउटसाइड जॉज। इसका काम क्या होता है class? To find the diameter of, देख सकते हो, to find the diameter of yes spherical body और to find the length of regular object. आप देख सकते हो सेकंड है इसमें इनसाइड जॉज, जिसका काम होता है इंटरनल डायमीटर निकालना। लास्ट ये स्ट्रिप है क्लास, स्ट्रिप मेजर कर सकते हो आप क्या करने के लिए, डेप्थ नापने के लिए। इस पूरे वर्नियर कैलिपर में दो स्केल होते हैं, एक होता है मेन स्केल और जो फ्लिप हो रहा है, ओके, आगे पीछे हो रहा है, वो होता है यस वर्नियर स्केल। तो हम डिटेलिंग में पढ़ेंगे इन दो स्केल्स के बारे में क्लास, ओके। अगर आप इसको आप ढंग से देखें तो क्लास जो मेन स्केल होता है जो कि फिक्स्ड है आपका, राइट, जो कि फिक्स्ड है, इसमें जो मार्किंग होती है क्लास वो सेंटीमीटर में ही होती है जनरली, राइट, ये आपका जीरो होता है, ओके। ये जो आपका है main scale one centimetre, okay. और इसी के ठीक साथ में जो आप फ्लिप हो रहा है आप देख सकते हो क्या होता है वो वर्नियर स्केल। एक चीज़ ध्यान रखिएगा क्लास, अगर ऑब्जेक्ट बंद है और प्रॉपर है तो मेन स्केल का ज़ीरो और वर्नियर स्केल का ज़ीरो क्या होना चाहिए बेटा, कोइंसाइड होना चाहिए जब आपका इंस्ट्रूमेंट बंद होता है, राइट। अब मैं आपको इसके नंबर ऑफ डिवीजन्स बता रहा हूँ बेटा, बस आप देख सकते हो। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात आप ये समझेंगे क्लास, अगर आप इस वर्नियर कैलिपर को देखें, अगर आप इसको ढंग से देख सकते हो तो आप देख सकते हो जो मेन स्केल है बेटा उसमें तो प्रॉपर क्या हो रही है, स्केलिंग है सेंटीमीटर के साथ, क्लियर। बट अगर आप वर्नियर स्केल को देखो, वर्नियर स्केल को आप देखो तो इसमें स्केलिंग नहीं हो, इसमें खाली डिवीजन्स होते हैं क्लास। क्या होते हैं, खाली डिवीजन्स।
क्लियर। और वो भी कितने डिवीजन हो रहे हैं इसमें, टेन डिवीजन आप देख सकते हो आराम से। मैं आपको दिखा देता हूँ, आप देख सकते हो जब ये इंस्ट्रूमेंट बंद है तो इसका ज़ीरो, मेन स्केल का ज़ीरो, वर्नियर स्केल का ज़ीरो क्या है, कोइंसाइड है, आप देख सकते हो। क्लियर। और जो वर्नियर स्केल है उसमें कितने डिवीजन आपको दिखाई दे रहे हैं, टेन डिवीजन्स दिखाई दे रहे हैं। बट इसमें समझने वाली चीज़ ये है क्लास, आप देखो कि जो वर्नियर स्केल के जो टेन डिवीजन है वो यहाँ पे मेन स्केल के नाइन डिवीजन पे ही ख़त्म हो जाते हैं अगर आपका इंस्ट्रूमेंट बंद है प्रॉपर। तो इससे मैं कंक्लूजन ये निकाल सकता हूँ, टेन वर्नियर स्केल डिवीजन हमें किसके बराबर होते हैं, नाइन मेन स्केल डिवीजन के बेटा, ये याद रखिएगा। क्लियर है। ये इंस्ट्रूमेंट इस हिसाब से बनाया जाता है कि जो वर्नियर स्केल के जो टेन डिवीजन है वो मेन स्केल के कितने डिवीजन में आ रहे हैं, वो नाइन में आ रहे हैं। मतलब ten vernier scale division is equal to nine main scale division. इससे मैं एक और चीज़ कंक्लूड कर सकता हूँ, जो वर्नियर स्केल के डिवीजन होते हैं लेंथ में वो क्या होते हैं, छोटे होते हैं, किससे, मेन स्केल डिवीजन से क्लास। ऑब्वियसली बात है, जब इसके दस डिवीजन उसके नौ में ही आ जा रहे हैं तो हम कंक्लूड कर सकते हैं कि जो वर्नियर स्केल के जो डिवीजन होंगे, जो पार्ट्स होंगे छोटे छोटे, उसका जो लेंथ होगा वो छोटा होगा किससे, मेन स्केल डिवीजन से क्लास। यहाँ तक क्लियर है सबको? क्लियर। अब हम आगे बढ़ते हैं। ओके, अब अगर हमें निकालना हो, जैसे हमने पढ़ा नॉर्मल स्केल का लीस्ट काउंट कि ज़ीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर होता है, तो अगर मैं इसी वर्नियर का निकालूं कि वर्नियर स्केल का सबसे छोटा मेजरमेंट हम क्या निकाल सकते हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे क्लास। ओके, सपोज मैंने बताया, मैंने एग्जांपल लिया, ये जो है ये वन यूनिट है मेन स्केल के ज़ीरो, ये वन यूनिट है जिसकी लेंथ हमने मानी ए मानी, और ये है वर्नियर स्केल का ज़ीरो और इसका वन यूनिट यहाँ है जिसकी लेंथ हमने क्या मानी, बी मान ली। I hope it's clear class. हमने ये लिया आपका ऊपर ए लेंथ लिया है, एक smallest division of main scale, और ज़ीरो से देख सकते हो ये जो बी है ये स्मॉलेस्ट मेजरमेंट है किसका, वर्नियर स्केल का। ओके, अब अगर आपको देख मैं पूछूं कि इसमें से आपको स्मॉलेस्ट मेजरमेंट फाइंड आउट करनी है तो कौन सी होगी क्लास। देखिए आप सब जानते हैं, अगर ये टोटल लेंथ जो कि मेन स्केल डिवीजन है एक, उसकी लेंथ ए है, और ये जो वर्नियर स्केल डिवीजन है एक, जिसकी लेंथ कितनी मानी है उन्होंने बी मानी है, तो ये जो पार्ट है क्लास, ये जो पार्ट है आप देख सकते हो सी, यही तो सबसे छोटा मेजरमेंट होगा। मतलब एक मेन स्केल डिवीजन में से अगर आप वन वर्नियर स्केल डिवीजन को माइनस कर दो, तो जो बचा हुआ पार्ट है यही तो छोटा है सबसे स्मॉलेस्ट मेजरमेंट। और आप जानते हो स्मॉलेस्ट मेजरमेंट को हम क्या बोलते हैं क्लास, लीस्ट काउंट बोलते हैं हम। क्या बोलते हैं, लीस्ट काउंट। तो अगर मुझे वर्नियर स्केल का सबसे लीस्ट काउंट निकालना हो तो आप कैसे निकालेंगे क्लास, एक मेन स्केल डिवीजन से अगर मैं क्या कर दूँ माइनस वन वी एच डी। बेटा ये बुक्स में फॉर्मूला लिखा होता है बट ये कैसे आया ये आपको नहीं देखने को मिलेगा। क्लियर है। तो मैंने आपको थोड़ा सा एनलार्ज करके फोटो दिखाई है। क्लियर। मैंने मना कर वन स्केल डिवीजन की लेंथ ए है और वन, मेन स्केल की लेंथ ए है और वर्नियर स्केल की बी है, तो हम जानते हैं कि जो छोटा पार्ट जो बच रहा है वही क्या होगा, स्मॉलेस्ट मेजरमेंट होगा, जिसकी वैल्यू कैसे आएगी आप देख सकते हो M S D minus V S D करके क्लास। क्लियर है? तो अगर आपसे कोई पूछता what is the least count of vernier calliper और वर्नियर स्केल, आप लिखेंगे the difference between the value of one main scale division and one vernier scale division, it's called least count. Okay, और इसी को हम दूसरा बोलते हैं वर्नियर कांस्टेंट भी बोलते हैं बेटा, याद रखिएगा इसको ही हम क्या बोलते हैं, वर्नियर कांस्टेंट। अगर एग्जाम में डेफिनेशन आती है define least count of vernier scale या वर्नियर कांस्टेंट क्या होता है, तो आप यही लिखेंगे बेटा, the difference between the value of one M S D and one V S D is called vernier constant और least count of vernier calliper. Clear है क्लास? अब मैं आपको बताऊंगा क्लास कि वर्नियर कांस्टेंट इसका नाम एक्चुअल में क्यों है और एक्चुअल में कितना होता है। जैसे हमने नॉर्मल स्केल की वैल्यू निकाली थी 0.1 सेंटीमीटर, तो वैसे ही लीस्ट काउंट ऑफ वर्नियर कितनी होती है एग्जैक्ट। ओके, देखिए अब हम निकालना सीखेंगे। आप सभी जानते हैं अगर मैं मेन स्केल डिवीजन की वैल्यू निकालना चाहूँ तो आप सभी जानते हो मेन स्केल डिवीजन की वैल्यू तो हम स्केल से आ जाएगी, क्योंकि मेन स्केल में क्या होता है, सेंटीमीटर में मार्क्ड होता है। Clear? But vernier scale division की वैल्यू कैसे आएगी, क्योंकि वहाँ पे मार्किंग नहीं होती है क्लास, राइट। तो आप देख सकते हो हम जानते हैं क्लास, हम क्या जानते हैं, टेन वर्नियर स्केल डिवीजन की वैल्यू कितनी होती है, नाइन मेन स्केल डिवीजन, ये सभी जानते हैं। टेन वर्नियर स्केल किसके बराबर होते हैं, नाइन मेन स्केल के बराबर। तो यहाँ से मैंने वन वी एस डी की वैल्यू निकाली क्लास, कितना हो जाएगा nine by ten M S D, वो हमने यहाँ पुट कर दी। तो लीस्ट काउंट का फॉर्मूला क्या बन गया आपका, M S D minus nine by ten M S D. तो यहाँ से एम एस डी कॉमन ले लीजिएगा, one minus nine by ten, clear है। और सॉल्व करेंगे तो क्लास बेटा एलसीएम रखिए, ten minus nine one by ten, one by ten मतलब M S D upon ten. और आप जानते हैं क्लास टेन, टेन क्या होता है, मैंने आपको बताया था इस टेन की जगह मैं क्या यूज़ कर सकता हूँ। हम जानते हैं वर्नियर स्केल में मार्किंग तो नहीं होती, बट उसमें जो नंबर ऑफ डिवीजन्स होते हैं वो कितने होते हैं, टेन होते हैं। तो मैं इसी को लिख सकता हूँ class one M S D upon क्या लिखेंगे टेन की जगह, total number of division on vernier scale class. Okay, तो यहाँ से बेटा नया फॉर्मूला बन चुका है, आप देख सकते हो लीस्ट काउंट का फॉर्मूला क्या बना, मेन स्केल डिवीजन की वैल्यू अपॉन टोटल डिवीजन बेटा, total division on vernier scale. Clear है? याद रखिएगा अगर एग्जाम में डेफिनेशन पूछ रहा हो what is least count, तो आप ये लिखेंगे difference between one M S D and one V S D. But अगर न्यूमेरिकल आएगा तो न्यूमेरिकल बेटा इस फॉर्मूले से निकलता है। ओके, लीस्ट काउंट कैसे निकलता है, one main scale division value divide by total number of division, क्योंकि हम जानते हैं नंबर ऑफ डिवीजन जो है वो चेंज भी हो सकते हैं, ठीक है, चाहे वो दस हो चाहे बीस हो या पचास, वो डिपेंड करता है न्यूमेरिकल्स टू न्यूमेरिकल, राइट। तो यहाँ पे वैल्यूज़ हम पुट करेंगे। ओके, अब देखिए अगर मैं इसमें वैल्यूज़ पुट करूँ तो लीस्ट काउंट की value one main scale division मैंने बताया था आपको, जीरो से वन सेंटीमीटर के बीच में कितने पार्ट्स होते हैं क्लास, हम जानते हैं मेन स्केल डिवीजन ये होता है एक, तो आप जानते हो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी one upon ten, one upon ten मतलब जीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर होता है, तो जीरो पॉइंट वन आपकी वन एम एस डी की वैल्यू होती है। Divide by total number of division कितने होते हैं बेटा टेन, तो आपने डिवाइड करा पॉइंट वन शिफ्ट हो जाएगा इस तरफ, आप सभी जानते हैं जीरो पॉइंट जीरो वन सेंटीमीटर। तो आपने देखा लीस्ट काउंट हमने कितना निकाला, लीस्ट काउंट जो वैल्यू आई है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन सेंटीमीटर। इसी को आप मिलीमीटर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं क्लास, ओके। इसी को अगर आप मिलीमीटर में करें तो ये हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन मिलीमीटर, ओके। याद रखिएगा रिलेशन वन सेंटीमीटर में कितने होते हैं, टेन एम एम होते हैं, ओके। तो याद रखिएगा अगर सिंपल सा डेफिनेशन पूछा आपसे what is least count of vernier calliper, तो आप इसमें आंसर देंगे बेटा one M S D minus one V S D. अगर न्यूमेरिकल आएगा तो न्यूमेरिकल में क्या होता है फार्मूला क्लास, लीस्ट काउंट का main scale division value divide by total number of division. और एक्चुअल में अगर वो वैल्यू पूछे कि होता कितना है तो आप सभी जानते हो लीस्ट काउंट कितना होता है बेटा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन सेंटीमीटर या फिर ज़ीरो पॉइंट वन मिलीमीटर क्लास। तो आज की क्लास में हमने बात करी वर्नियर स्केल होता क्या है क्लास, उसके लीस्ट काउंट के बारे में बात करी। अगली क्लास में हम बात करेंगे उसमें एरर। सो एक बार जल्दी से रिवाइज करते हैं क्लास, ओके। सबसे पहले हमने बात करा हमारे पास नॉर्मल स्केल्स होती हैं to measure the length, but उसमें इश्यूज क्या आ रहा था कि normal scale second decimal place को मेजर नहीं कर पाएगा एक्यूरेटली। तब जाके हमारे पास क्या आया क्लास, वर्नियर आया, वर्नियर स्केल। तो पियरे वर्नियर ने एक डिवाइस किया, एक मेथड जिससे हम सेकंड डेसिमल प्लेस तक की भी करेक्ट मेजरमेंट ले सकते हैं। उन्होंने क्या दिया क्लास, एक इंस्ट्रूमेंट दिया जिसका नाम दिया बोलते हैं हम वर्नियर कैलिपर्स, राइट। जिसमें आप देख सकते हो नीचे वाले जॉस को क्या बोलते हैं क्लास हम, आउटसाइड जॉस, जिसका यूज़ क्या है to find the length of regular object या फिर डायमीटर निकालने के लिए स्फेरिकल बॉडी। ऊपर वाले इनसाइड जॉस हैं, इसका काम क्या होता है to find the internal diameter. और लास्ट में आप देख सकते हो ये स्ट्रिप है बेटा, स्ट्रिप, राइट। स्ट्रिप का काम क्या होता है to find the depth. Clear. इसमें कितने स्केल यूज होते हैं, दो स्केल होते हैं बेटा, मेन स्केल और वर्नियर स्केल। मेन स्केल में मार्किंग किसमें होती है, जनरली सेंटीमीटर्स में होती है, बट अगर वो हम उसे मिलीमीटर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। क्लियर। वर्नियर स्केल में कितने डिवीजन होते हैं, टेन डिवीजन होते हैं, उसमें कोई मार्किंग नहीं होती है। अगर आपका ये स्केल प्रॉपर है, ये वर्नियर कैलिपर प्रॉपर है, तो इसका जीरो, वर्नियर स्केल का जीरो और इसका मेन स्केल का जीरो कोइंसाइड करना चाहिए। और जब ये जीरो कोइंसाइड करते हैं तो हमने देखा कि जो वर्नियर स्केल के जो टेन पार्ट होंगे, टेन पार्ट होंगे वो कंप्लीट हो जाएंगे, नाइन मेन स्केल डिवीजन में कंप्लीट हो जाते हैं। इससे हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि जो वर्नियर स्केल के जो पार्ट्स हैं, डिवीजन है, वो छोटे होते हैं लेंथ में as compare to main scale, right. तो अगर फिर मुझे वर्नियर स्केल का सबसे छोटा मेजरमेंट निकालना हो तो कैसे निकलता है क्लास, एक unit one main scale division से हम वर्नियर स्केल के एक डिवीजन को माइनस करें, ये जो छोटा सा पार्ट बचता है यही हमारा क्या होता है, लीस्ट काउंट होता है क्लास, और जिसका दूसरा नाम होता है वर्नियर कांस्टेंट। एग्जाम में डेफिनेशन आएगी तो आप डिफरेंस के बेसिस पे लिखेंगे। क्लियर।
अब आप देखा आपने वैल्यूज पुट, मेन स्केल की तो वैल्यू हमें पता होती है zero point one right M M या फिर zero point zero one centimetre, इसकी वैल्यू नहीं पता होती। तो इसका यूज़ कैसे करेंगे हम, यहाँ से निकाल के वैल्यूज पुट करी, लास्ट में घूम फिर के फॉर्मूला क्या आता है class, M S D, one main scale division upon total number of division. ये फॉर्मूला यूज होगा न्यूमेरिकल्स में क्लास, राइट। डेफिनेशन में ये, न्यूमेरिकल में ये। लास्ट में हमने वैल्यूज पुट करी और लास्ट में हमने देखा कि जो लीस्ट काउंट आता है Vernier calliper का, ओके, वो कितना आता है 0.01 सेंटीमीटर। तो आप देख सकते हो यहाँ पे 0.1 सेंटीमीटर डेसिमल तक जा रहा है बेटा, सेकंड डेसिमल तक जा रहा है। मतलब Vernier calliper हमारी मदद करता है सेकंड डेसिमल तक एग्जैक्ट फाइंड आउट करने में क्लास, राइट। आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। नेक्स्ट पार्ट में हम बात करेंगे about the zero error. Thank you class.